नमस्कार, आप देख रहे हैं फसल क्रांति और हमारे साथ एक बार फिर मौजूद हैं डॉक्टर आँचल दास जी। सर का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। सर एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है जी।
धन्यवाद आपका, धन्यवाद।
आपको बता दें कि हम अब soyabean के यहाँ खेत में खड़े हैं और हमारे साथ सर मौजूद हैं। सर से बातचीत करेंगे soyabean के बारे में। तो सर soyabean के बारे में आपसे बातचीत शुरू करते हैं। तो मेरा सबसे पहला सवाल है कि सर soyabean की कौन सी ऐसी किस्म है जो सबसे ज़्यादा किसानों को उत्पादन दे रही है या मुनाफा दे रही है?
हाँ देखिए, soyabean की बहुत सारी किस्में हैं जो भारतवर्ष में किसान भाई इसको लगाते हैं, लेकिन इसकी जो प्रमुख फसलें हैं जो अच्छी प्रोडक्टिविटी भी देते हैं, तो उसमें से एक है NRC 138, NRC 138, NRC 142, NRC 37 और साथ में है JS 2034, JS 9752, JS 9305 और साथ में हमारी अपने पूसा संस्थान की IRI की कुछ वैरायटीज रिलीज हैं, जैसे पूसा 12, पूसा 97 या पूसा 97।
जी। जी जी जी।
और जैसे अगर हिमाचल वगैरह में चाहें तो हरा सोया, पालम सोया आदि किस्में हैं जो हम मतलब कि जो किसान भाई लगा रहे हैं।
जी।
साथ में कुछ पंतनगर यूनिवर्सिटी से कुछ रिलीज वैरायटी हैं, PS 1347, Punjab से कुछ वैरायटी है SL 958, SL 7444।
जी
ये इन वैरायटी में प्रोटीन की मात्रा भी अच्छी होती है और इनकी जो पैदावार है और उसमें पैदावार भी उपज भी अच्छी है।
जी।
और हमने ये देखा कि अगर soyabean की उपज 2 से 2.5 टन के बीच में है तभी किसान भाई जो है उसमें अच्छा मुनाफा कमा सकता है। अगर यील्ड कम है, जनरली हम देखा है पूरे भारतवर्ष के हम एवरेज निकालें तो इसकी उपज है वो हार्डली 1 टन प्रति हेक्टेयर आती है अगर पूरी एवरेज निकालें तो।
जी। जी
ये उस केस में क्या है, बड़ी इकोनॉमिकल नहीं हो पाती। तो इसलिए जब हम पूरी पैकेज एंड प्रैक्टिस इसकी फॉलो करते हैं, इसका सिंचाई का ध्यान रखते हैं, इसके जलवायु का ध्यान रखते हैं या उसकी मिट्टी का ध्यान रखते हैं, खरपतवार का नियंत्रण करते हैं या और जो भी प्रैक्टिस फॉलो करते हैं तो इसका 2 से 2.5 टन तक इसकी उपज आ जाती है।
जी।
कुछ क्षेत्रों में देखा कि इसकी जो उपज है कुछ महाराष्ट्र के एरिया में, इवन के मध्य प्रदेश में 3 टन से भी ज़्यादा आती है। तो कुल मिला के मैं ये कहना चाहूँगा कि इसका जो लाभ है प्रति हेक्टेयर 1.5 से 2 लाख के बीच में आसानी से किसान भाई कमा सकते हैं अगर हम इसको प्रॉपरली इसकी पूरी पैकेज एंड प्रैक्टिसेस फॉलो करके और इन जो उन्नत किस्में हैं उसको हम लगा के, जो मैंने कुछ उनके नाम लिए उनको लगाएंगे तो हम अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं।
जी। जी। अच्छा सर, बात करें तो soyabean में ऐसे कौन से कीट हैं जो इसमें लग जाते हैं और जिससे किसानों को काफ़ी समस्या आती है?
सबसे बड़ी समस्या जो soyabean में आती है वो वाइट फ्लाई की आती है।
जी।
वाइट फ्लाई एक छोटे आकार की मक्खी है, उसके सफ़ेद पंख होते हैं और जब हम पौधे को हिलाते हैं जैसे पूरे झुंडों के झुंडों में वो उड़ती है।
जी।
तो क्या करती है कि उसका जो पौधे का जो उसका रस चूस लेती है, साथ में इसका एक वायरस होता है उसको स्प्रेड करती है।
जी।
तो इसका जो रोकथाम है वो बहुत ज़रूरी है। तो उसकी रोकथाम के लिए हम इमिडाक्लोप्रिड नाम की एक दवाई है, उसको हम 1 ml प्रति लीटर 400 से 500 लीटर पानी में घोल के उसका अगर हम छिड़काव कर दें तो उसमें वाइट फ्लाई की जो प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाती है।
जी
साथ में ही yellow mosaic bean, yellow mosaic virus जो बीमारी उस मक्खी की वजह से फैलती है, वो बीमारी भी इसमें फिर नहीं फैलती है।
जी।
इसके साथ में और इसके कीट हैं, जैसे स्टेम बोरर है, स्टेम बोरर लग जाता है, उसको ग्राम स्टेम बोरर भी बोलते हैं। साथ में टोबैको की इल्ली या टोबैको कैटरपिलर कहते हैं, या बिहार हेरी कैटरपिलर और बीटल आदि कई किस्म के इसमें कीट लगते हैं और बहुत सारे कीटनाशक दवाइयाँ अवेलेबल हैं जिसका इस्तेमाल करने से हम इनका निवारण कर सकते हैं।
जी। जी। सर इसी के साथ जानना चाहेंगे कि तो आपने पहले सवाल के उत्तर में आपने बताई थी इतनी सारी उन्नत किस्में जो कि पंजाब से थी, बिहार से थी, पूसा से भी थी और कई एक किस्में ऐसी थी जो काफ़ी उन्नत किसानों को उपज दे रही हैं। तो सर इन किस्मों की तुड़ाई सर कितने दिनों में हो जाती है लगभग?
एक्चुअली ये जो मैंने अभी आपको किस्में बताई वो दाने के लिए लीग उगाई जाती हैं।
जी।
तो soyabean की जो फसल है कुछ वैरायटियाँ तो ऐसे उसे 85 दिन में पक जाती हैं, तो इसका जो काफ़ी ड्यूरेशन है, तो ज़्यादातर वैरायटियाँ इसकी जो है 100 से 110 दिन के अंदर पक जाती हैं।
जी।
कुछ वैरायटियाँ 120,
जी। मतलब सर ये थोड़ा समय ज़्यादा लेते हैं लेकिन अच्छी उत्पादन देते हैं।
हाँ, अच्छा उत्पादन देती हैं। जो आप तुड़ाई की बात करें वो कुछ soyabean की variety ऐसी हैं जो उसको सब्जी की तरह इस्तेमाल करते हैं, उसके ग्रीन पॉड्स में इस्तेमाल करते हैं।
जी। जी।
जैसे उसमें एक अभी रिसेंटली एक वैरायटी आई है जैसे स्वर्णा वसुंधरा, तो इसकी जो फलियों की जो तुड़ाई है वो तब करनी चाहिए जब वो जो फली है वो 90% तक वो जब भर जाती है, उस टाइम उसमें जो प्रोटीन है या उसके जो कंटेंट है वो अच्छे खासे रहते हैं।
जी।
तो जो तकरीबन 60 से 75 दिन के बुवाई के 60 और 75 दिन में उसकी जो तुड़ाई है वो शुरू कर देनी चाहिए और 2 से 3 तुड़ाई उसमें कर सकते हैं।
जी।
और किसान भाई उसको सब्जी की तरह फली जैसे दूसरी सब्जियों की मटर की फलियाँ बेचते हैं, ऐसी इसकी फलियाँ या इसके दाने भी को भी बेचा जा सकता है और अच्छा मुनाफा कमाया जा सकता है।
जी। अच्छा सर, ये बहुत बढ़िया आपने सर उत्तर दिया है। सर इसी के साथ हमारा अगला सवाल ये है कि soyabean के कई उत्पाद बनाए जाते हैं सर, आप जानते ही हैं सर कई उत्पाद बनाए जाते हैं। soyabean की सब्जी के लिए soyabean बनाई जाती है, बरी उसकी बनाई जाती है और उसका तेल भी निकाला जाता है। तो सर इससे कितना लाभ किसानों को मिल रहा है?
देखिए, soyabean एक ऐसी फसल है कि इसके किसान को भी लाभ होते हैं और ह्यूमन हेल्थ है उसको भी बेनिफिट होता है और ज़मीन की हेल्थ को भी soyabean मेंटेन रखती है, क्योंकि इसमें कैपेसिटी रहती है जो वातावरण में नाइट्रोजन है उसको फिक्स करता है और ज़मीन में चली जाती है।
जी।
और जब ये क्या क्रॉप मैच्योर होती है इसके सारे पत्ते झड़ जाते हैं, तो जो पौधे ने ज़मीन से लिया हुआ है कुछ उसका हिस्सा फलियों में चला जाता है और कुछ हिस्सा न्यूट्रिएंट्स का तत्वों का पत्तों में रहा था वो ज़मीन में चला गया, वापस हो गया।
जी। जी।
रही बात उसके जो दाने की, तो इसका जो soyabean के से कई तरह के उत्पाद बनाए जाते हैं, या soya tofu, soya milk, soya paneer, और साथ में soyabean के जो सीड हैं उसको रोस्ट करके भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी।
साथ में सोया की कुछ पिकल बनाना शुरू कर दिया है, सोया को एज ए दाल भी इस्तेमाल करते हैं। सोया की बड़ी कहते हैं, soyabean का क्या है कि इसमें प्रोटीन की मात्रा 40 से 45% होती है, तो इसको हम कई बार पुअर मैन्स मीट भी कहते हैं कि क्योंकि इसमें सब गुण हैं जो एक इंसान को चाहिए होते हैं।
जी।
अच्छा प्रोटीन है, साथ में विटामिन ई है और कई तरह के इसमें पोषक तत्व होते हैं जो कि
काफ़ी सर जो वेजिटेरियन होते हैं, जो वीगनिज्म की ओर शिफ्ट होने लगते हैं, वो भी काफ़ी सोया का इस्तेमाल करने लगते हैं।
जी हाँ डेफिनेटली, क्योंकि इसमें मैंने पहले बता चुका, इसमें इसके गुण ऐसे हैं इस क्रॉप के कि इसको जो वेजिटेरियन जो लोग हैं वो उसको काफ़ी इसका बेनिफिट हो सकता है।
जी। जी सर, इसी के साथ हमारा दूसरा अगला प्रश्न ये होगा कि मध्य प्रदेश में सर अभी हमने खबर सुनी थी कि मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा soyabean का रकबा हो गया है, तो सर इसके बारे में आप क्या इत्तेफाक रखते हैं?
Soyabean एक्चुअली जो मध्य प्रदेश अगर देखा जाए तो पहले उसका ज्योग्राफिकल एरिया सबसे ज़्यादा था, अभी सबसे ज़्यादा राजस्थान का हो गया है।
जी।
तो इसका मतलब उसमें जो जिसमें फसल लेने लायक जो ज़मीन है वो ज़्यादा है, अच्छी है, वहाँ की जलवायु अच्छी है soyabean के लिए, वहाँ की मिट्टी अच्छी है, उसमें नमी को होल्ड करके रखने की क्षमता ज़्यादा है, तो ये कुछ कारण है।
जी।
और वहाँ क्या है कि इंडस्ट्री भी ज़्यादा है soyabean की, तो जो soyabean पैदा होता है वो उसका बिकना भी चाहिए, तो वो शायद वहाँ पे थोड़ा सा बेटर है।
जी। जी।
तो वो भी एक कारण है कि soyabean के ज़्यादा क्षेत्र में वहाँ पे उगाई जाती है। वहाँ के लिए वैरायटीज़ भी काफ़ी हैं तैयार की गई हैं, और वहाँ के लिए ICAR के इंस्टीट्यूट्स भी हैं, यूनिवर्सिटीज़ भी हैं, जो वैरायटियाँ जो उस एरिया के लिए अच्छी हैं वो तैयार की गई हैं।
जी।
फिर रही बात दूसरे क्षेत्रों की, जैसे दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र आता है, और महाराष्ट्र कुछ इलाकों में देखा है कि वहाँ की उपज भी बड़ी अच्छी है।
जी।
तो और क्षेत्रों में भी soyabean को बढ़ावा देने के लिए <clears throat> ध्यान देने युक्त बात है कि वहाँ <coughs> सिंचाई का प्रबंधन करें, साथ में जो कीट लगते हैं उनका प्रबंधन अच्छे से करना चाहिए।
जी।
वहाँ की जलवायु तो इसकी अगर देखा जाए तो <clears throat> जो क्षेत्र जहाँ जो गर्म और ये नम इलाके हैं उसमें इसकी फसल अच्छी आती है, और ये समुद्री तल से 1800 metre above mean sea level तक इसको हम उगा सकते हैं। उत्तराखंड से लेके नॉर्थ ईस्ट से लेके हिमाचल प्रदेश, इन सब इलाकों में इसको उगाया जा सकता है। और इन स्टेटों में भी <clears throat> soyabean को बढ़ावा देने के लिए <clears throat> थोड़ा मार्केट का प्रावधान करना जरूरी है कि लोग soyabean उगाएं और मतलब कि बिक जाए। अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर ये सरकार ने भी इसकी जो MSP है काफ़ी बढ़ा रखी है, 4000
जी।
4892 रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से इसकी MSP fix की गई है। और कहीं कहीं तो MSP से ज़्यादा भी soyabean बिक जाती है।
जी।
कहीं दिक्कत होती होगी कहीं कहीं एरिया में, इससे तो कम भी नीचे बेचना पड़ता होगा, पर इतना फिक्स किया है गवर्नमेंट ने तो उतना किसान भाइयों को मिलना चाहिए। और साथ में किसान भाई ध्यान रखें कि उसमें जो बेसिकली इसमें खरपतवार का काफ़ी प्रॉब्लम आता है इनिशियली, और सीड अच्छे स्रोत से लेना चाहिए। साथ में जो जिस क्षेत्र के जो वैरायटी सूटेबल है वो लगाएं तो soyabean में। और थोड़ा किसानों को थोड़ा उनको, मैं कुछ दिन पहले मैं ऑल इंडिया रेडियो पे था, मुझे फ़ोन आया जम्मू से कि यहाँ soyabean नहीं लगाते, तो वहाँ तक जो एक्सटेंशन का काम है वो शायद नहीं हुआ इतना।
जी। जी।
तो इसलिए कहने का मतलब यह है कि किसानों को थोड़ा सा अवेयर करना है soyabean के बारे में। जैसे आप लोग ये काम कर रहे हैं, लग सकती है, लगा सकते हैं।
सर लग सकती है जम्मू में soyabean, पर वो लोग लगा नहीं रहे हैं।
अगर पंजाब में हो सकती है, हाँ हिमाचल में होती है, वहाँ भी हो सकती है।
जी।
तो थोड़ा सा एफर्ट करने की ज़रूरत है, किसी न किसी को करना पड़ेगा। और यूनिवर्सिटी है वहाँ पे, ICAR institutes भी हैं, तो आने वाले समय में और इसका भी देखा जाए तो जैसे अब पंजाब या हरियाणा जो स्टेट हैं, इसमें हम लोग राइस बीट सिस्टम लेते हैं, काफ़ी प्रॉफिटेबल सिस्टम है, मार्केट अच्छी है और किसान इसको छोड़ते नहीं।
जी। जी।
लेकिन अभी जैसे देख रहे हैं ग्राउंड वाटर बहुत नीचे चला जा रहा है, तो कुछ क्षेत्र में हम soyabean एक अच्छा विकल्प हो सकता है।
जी। जी।
जो हमारे इंडो गंगेटिक प्लेन्स हैं, जैसे वेस्टर्न यूपी है या उत्तराखंड के जो कुछ निचले एरियाज़ हैं, या दिल्ली है, हरियाणा है, पंजाब है, ग्राउंड वाटर कम हो रहा है, सिंचाई जल की कमी आती जा रही है, तो इन क्षेत्रों में राइस की बजाय अगर हम soyabean लें, हर साल soyabean ना लें, कम से कम दूसरे तीसरे साल में soyabean ले लें तो काफ़ी पानी का भी फ़ायदा होगा और किसानों को अवेयरनेस भी आएगी, किसानों की उपज भी बढ़ेगी, उनका फ़ायदा इससे हो सकता है और ज़मीन की उपजाऊ शक्ति भी बनी रह सकती है soyabean लेने से।
जी। जी। जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने बहुत अच्छे उत्तर दिए। soyabean की फसल में हम खड़े थे और soyabean के ऊपर सर ने बहुत अच्छी हमें जानकारी दी। और दर्शकों आपको बताना चाहें कि सर ने बताया है कि ऑल इंडिया रेडियो पर भी सर गए थे और उन्होंने बताया कि किस तरीके से जम्मू में लोग किसान नहीं लगा रहे हैं soyabean, लेकिन वहाँ पर लग सकती है। तो इसी के साथ आप देखते रहिए फसल क्रांति, हम आपको दिखाते रहेंगे खेती किसानी से जुड़ी और बड़ी खबरें। नमस्कार।